पांडे जी, Ragni Sonkar जी हमारे साथ। रागनी जी, क्या तय हुआ बैठक में?
जी, बैठक हुई है Samajwadi Party कार्यालय में और यहाँ पे तय हुआ है कि बेसिक जो भी मुद्दे हैं हमारे, क्योंकि सेंट्रल के का बजट तो आ चुका है वो सबके सामने प्रत्यक्ष रूप से, और देख रहे हैं कि बजट आ तो रहे हैं बड़े-बड़े, लेकिन धरातल पे कोई भी काम नहीं हो रहा है। तो हम अपने मुद्दों पे उसी तरीके से खड़े हैं जिस तरीके से हम पहले थे, चाहे वो बेरोज़गारी का मुद्दा हो, चाहे जिस तरीके से यौन शोषण का एनसीआरबी का आंकड़ा बढ़ता चला जा रहा है, महिलाओं के अगेंस्ट जिस तरीके से शोषण हो रहा है उसके भी केसेस बढ़ते जा रहे हैं। साथ ही साथ अभी भी छूटा जानवरों से किसान परेशान हैं। किसान की आय जो थी दोगुनी की बात करी थी सरकार ने, और आज किसान बदहाल कंडीशन में है। बिजली की व्यवस्था ठप है, अभी तक सरकार ने पिछले सात वर्षों में बिजली पे कोई भी काम नहीं किया है, कोई भी नया प्लांट जो है वो नहीं लगा है। तो बेसिक जो मुद्दे हैं हमारे वो एक गरीब जनता के बेसिक मुद्दों से जुड़े हुए हैं और हम चाहेंगे कि उस पर सरकार काम करे रेदर देन बड़ी-बड़ी बातें करने से।
कल हंगामा खेज होने के आसार हैं सदन, ऐसी भी सूचनाएं मिल रही हैं, तो क्या धरना प्रदर्शन करने का इरादा है आप लोगों का राज्यपाल के अभिभाषण के दौरान?
देखिए, हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी मक, मेरा मकसद है कि सूरत बदलनी चाहिए। तेरे सीने, मेरे सीने में ना सही, तेरे सीने में सही, अगर आग है तो आग जलनी चाहिए। और बेशक आग है, जनता के दिल में आग है, और जनता चाहती है कि अगर उन्होंने किसी को अपना बहुमूल्य वोट दे करके, मतदान करके किसी को अगर सदन में भेजा है, किसी को जिताया है, तो वो उनके हक के लिए लड़े, उनसे जो उनके वादे किए थे उन वादों को पूरा करे। तो जब जब इस तरीके के मौके मिलते हैं, विपक्ष जो है मजबूती से अपने बातों को रखता है। ये हंगामा ही सिर्फ नहीं है, ये बार बार उनके कानों तक जो आवाज़ें दब गई हैं, जो वो भूल गए हैं कि उन्होंने ये ये वादे किए थे, ये इनका मेमोरेंडम था, ये इसमें उन्होंने जनता को ये आश्वस्त किया था कि अगर आप हमें चुन करके भेजेंगे तो हम आपके अधिकारों के लिए लड़ेंगे, वो बातें कहीं ना कहीं दब गई हैं, तो उन्हीं को उजागर करने की कोशिश करें।
रामराज आ गया है।
अब इसके बारे में जनता बेहतर बता सकती है। जनता के लिए तो मैं मानती हूँ कि रामराज्य यही है जिस समय उनका बच्चा जो है वो बेरोजगार ना रहे, जिस समय उनकी बेटियां सुरक्षित रहे, उनका परिवार सुरक्षित रहे और जनता खुशहाल रहे।
एक आखिरी सवाल ये था कि कार्यवाहक डीजीपी इस बार फिर बनाया गया है, परमानेंट डीजीपी नहीं मिल पा रहा UTTAR PRADESH.
देखिए, ये बड़ी आ, मैं कहूँगी कि ठेस की भी बात है और शर्मसार करती है कि पूरे देश का सबसे बड़ा प्रदेश और उस प्रदेश में आप बार-बार डीजीपी टेम्पररी पोस्ट पे रख रहे हैं, तो आपकी पुलिस की व्यवस्था क्या है? आप जो बार-बार क्राइम के अगेंस्ट नो टॉलरेंस की बात करते हैं, उसकी क्या व्यवस्था है? आपके ही पार्टी के कार्यकर्ता जो आईटी, आईटी सेल में काम करते थे, उनके द्वारा एक आई, आईआईटी की बच्ची के साथ जिस तरीके से बीएचयू के कैंपस के अंदर जो हुआ वो बहुत शर्मसार करता है, पूरे देश को शर्मसार करता है और ये बताता है कि आप क्यों अपने डीजीपी जो हैं वो परमानेंट नहीं कर पा रहे हैं।
शुक्रिया बहुत बहुत। Ragni Sonkar जी थी, Samajwadi Party से तेज तर्रार विधायक हैं। बहुत सारी बातें उन्होंने कही और कहा कि हम लोग जनता के मुद्दों को इस बार बजट सत्र में उठाने का काम करेंगे। कैमरामैन पंकज निगम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।